नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technology Keeda चैनल के अंदर। और इस वीडियो में मैं आज बात करूंगा excel के बारे में। दोस्तों, excel जो है वो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा प्रोवाइड किया गया एक प्रकार का टूल है जिससे आप लोग जो हैं अपने ऑफिस के एप्लीकेशंस को रन कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए हम लोग बात कर लेते हैं कि excel का कहाँ कहाँ उपयोग किया जा सकता है। बेसिकली excel का इस्तेमाल जो है कैलकुलेशन के अंदर किया जाता है ताकि फास्ट कैलकुलेशन हो सके किसी भी डाटा के ऊपर। और एक प्रकार का फाइल सिस्टम है ये, जिसमें एक फाइल आप लोगों की तैयार होती है और इस फाइल सिस्टम में बहुत सारे ऑप्शंस जो हैं आप लोग जो हैं डाल सकते हैं। अगर आप लोग एक बिगनर हैं तो आप लोग एक वर्कबुक को सीखेंगे, एक शीट को बनाना सीखेंगे, एक चार्ट को बनाना सीखेंगे और उसमें कैसे कैलकुलेशन की जाती है, पे स्लिप कैसे तैयार की जाती है। पे स्लिप का एक एग्जाम्पल जो है मैंने Technology Keeda चैनल के अंदर जो है वो डाला भी है, अगर आप लोग देखना चाहें तो वो देख सकते हैं। लेकिन आज मैं जो बात करूंगा वो बात करूंगा कि जो बिगनर्स हैं, excel के अंदर भी लोग जो हैं वो बिगनर्स हैं, बहुत सारे कोर्स जो हैं वो चले हुए हैं, लेकिन उनसे आप लोगों को सही क्लियरली जो है वो समझ में नहीं आता है। तो बारीकी से अगर आप, आप लोगों को excel sikhna hain तो Technology Keeda को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और वहां पर आप लोग आप बारीकी से हर चीज़ को सीख सकते हैं, क्योंकि Technology Keeda सिर्फ और सिर्फ excel ही नहीं आप लोगों को बिगनर टू प्रोफेशनल बनाता है, ताकि आप लोग जो हैं हर प्रकार की जो चीज़ें हैं वो तैयार कर सकें। चाहे वो मोबाइल एप्लीकेशन हो तो भी आप लोग Technology Keeda को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं, वेब एप्लीकेशन हो उसके लिए भी Technology Keeda को सब्सक्राइब कर सकते हैं, फाइल सिस्टम हो उसके लिए भी आप लोग Technology Keeda को सेलेक्ट कर सकते हैं, किसी प्रकार का competition हो उसके लिए भी आप लोग जो है Technology Keeda को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि विभिन्न प्रकार के वीडियो ट्यूटोरियल्स जो हैं वो आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो नॉलेजफुल जो चीज़ें हैं वो आप लोगों को Technology Keeda के चैनल के माध्यम से आप लोगों को मिलेगी। तो मैं आप लोगों से सिर्फ यही चाहता हूं कि आप लोग सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें अगर आप लोगों को सीखना है excel। और बारीकी से मैं आप लोगों को समझाऊंगा, आप लोगों को पता ही है कि बारीकी से आप लोगों को सीखने में कितना जो है वो मज़ा आएगा, बजाय एज़ कंपेयर टू आप लोगों को जो है ओवरऑल नॉलेज आप लोगों को मिलती है। तो excel काम में क्यों लेते हैं? ताकि आप लोगों की कैलकुलेशन फास्ट हो सके, हम चार्ट के जरिए जो है किसी भी डाटा को रिप्रेजेंट कर सकें, हम लोग एक वर्कशीट बना सकें, हम लोग जो है आसानी से डाटा जो है मेंटेन कर सकें, कंपनी का डाटा मेंटेन कर सकें, इनवॉइस मेंटेन बना सकें, इनवॉइस सिस्टम बना सकें। तो आगे चलकर हम लोग एक वीबी की प्रोग्रामिंग भी इसमें करेंगे, विजुअल बेसिक जो है उसमें हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे, ताकि आप लोग जो है जब भी बटन पर क्लिक करेंगे तो एक डाटा जो है वो बनता जाएगा। तो आप लोगों को excel सीट में excel सीट नहीं बनाने की ज़रूरत है, उसमें हम लोग जो है एक प्रकार का सॉफ्टवेयर बना देंगे excel के अंदर, ताकि आप लोग जो है इन फ्यूचर उसमें आप लोग जो है आसानी से चीज़ें कर सकते हैं। excel के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे शॉर्टिंग आसान है, जैसे आप लोगों के लिए एक फ़ाइल को तैयार करना आसान है।
फॉर्मूला वहाँ पर आप लोग लगा सकते हैं मल्टीपल रोज पर, मल्टीपल कॉलम्स के ऊपर। तो बारीकी से चीज़ें सीखते हैं। चलिए शुरू करते हैं कि कैसे हम लोग excel को स्टार्ट करें, कैसे एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट हम लोग बनाएं, कैसे एक वर्कशीट बनाएं, फाइल को कैसे सेव करें, ओपन करें, हर चीज़ हम बारीकी से सीखेंगे। तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ और जैसा मैंने कहा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए अगर आप लोगों को पसंद आता हो ये वीडियो। और हम लोग हर चीज़ के जो है हाफ हाफ मिनट के जो वीडियोस हैं, जैसे कि टेन मिनट्स का बना दिया, फिफ्टीन मिनट्स का बना दिया, ऐसे हम सेक्टर्स में हम लोग इसको डिवाइड करेंगे। ऐसे नहीं है कि हम लोग दो घंटे का एक वीडियो बना दिया जिससे लोग बोर हो जाते हैं और पहले वाला जो कंटेंट है वो भूल जाते हैं मोस्ट प्रोबेबली। तो हम लोग एक सेक्शन वाइज वीडियो बनाएंगे कि होम Tabs के पूरे पहले हम लोग क्लियर करेंगे, होम Tabs में जितने भी ग्रुप्स हैं उनके क्लियर करेंगे, इंसर्ट के जितने भी ग्रुप्स हैं वो क्लियर करेंगे, फिर वीबीए प्रोग्रामिंग के अंदर हम लोग आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज ये पहला वीडियो वीडियो जो ट्यूटोरियल है excel का वो स्टार्ट करते हैं बिगिनर से। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि हम लोग एक excel की जो सीट है वो कैसे बनाएं। बहुत सारे लोग जो हैं आप लोगों को पता होगा कि रन कमांड का इस्तेमाल करते हैं, आ, कभी आ, जो है यहाँ पर excel टाइप करते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर आप लोग excel टाइप करेंगे तो excel ऐप ओपन हो जाएगी। मेरे पास ऑफिस 365 का लाइसेंस वर्जन है और मैं लाइसेंस वर्जन ही इस्तेमाल में लेता हूँ। I hope आप भी जो है लाइसेंस वर्जन ही इस्तेमाल में लें, चाहे वो ऑफिस 2010 का हो, 13 का हो या 365 का हो। तो excel जो है आप लोग किसी भी वर्जन में जो काम में लेंगे वो आसानी से आप लोग सीख सकते हैं। तो जैसे ही मैंने यहाँ पर excel टाइप किया तो ये मेन्यू जो है आप लोगों के पास ओपन हुआ, home, new, open, account, feedback वगैरह वगैरह। जो भी अपडेट्स होते हैं वो मेरे पास आ जाते हैं। और यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि ऑफिस 365 में यहाँ पर लिखा हुआ है रिसेंट। इसमें जो भी जो चीज़ें मैंने बनाई हैं वो यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली जो है वो रिसेंट में आ जाती हैं पहले से ही। पिंड जो की हुई हैं वो यहाँ पर आ जाएंगी, पिन की हुई, शेयर्ड विद मी जो मैंने शेयर की है वो आ जाएंगी यहाँ पर। तो जो आप लोगों के पास है यहाँ पर वो रिसेंट में ओपन होगा। सर्च भी आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ने ये प्रोवाइड किया excel के अंदर कि आप लोग कोई भी डॉक्यूमेंट जो आप लोगों की बहुत ज़्यादा लिस्टेड है तो उसमें आप लोग यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर लिखूँ ईमेल तो ये देखिए ऑटो पॉपअप भी होता है। अगर इसकी लाइब्रेरी में होगा तो ये ऑटो पॉपअप भी आप लोगों को दिखा देगा यहाँ पर भी। अब यहाँ पर देखते हैं टेम्पलेट्स की, बहुत सारे टेम्पलेट्स जो हैं वो ऑफिस हमें प्रोवाइड करता है। इसे हम लोग बोलते हैं टेम्पलेट्स। जैसे कि मनी इन excel ये टेम्पलेट है, वेलकम टू excel ये भी एक टेम्पलेट है, ड्रॉप डाउन ट्यूटोरियल, ये सभी जो है वन बाय वन जो है मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। और इस वीडियो के माध्यम से हम लोग वर्क ब्लैंक Workbook पर ही काम करेंगे।
तो ब्लैंक वर्कबुक जो है आप लोगों के सामने ओपन हो चुकी है। सबसे पहला टास्क जो होता है वर्कबुक का वो होता है सेव करना, कि जो भी काम आप लोग करें उसके लिए आप लोग उसको हर एक शीट को जो है वो यहाँ पर देखिए ये शीट है, ये वर्कबुक है और उसमें पहली शीट जो है वो आप लोगों के सामने है। वर्कबुक के अंदर पहली शीट है। ऐसे ही शीट नंबर दो भी आप लोग बना सकते हैं, शीट नंबर मल्टीपल इंक्रीज आप लोग कर सकते हैं। तो ये वर्कबुक है पूरी की पूरी और उसमें पहली शीट जो है आप लोग तैयार कर रहे हैं। ऊपर ही ऊपर देखिए आप लोगों के पास है फाइल। जैसे ही मैं यहाँ पर फाइल जो है वो ओपन करूंगा तो आप लोगों के पास जो है ये वापस से दोबारा से ऑप्शन जो है वो आ जाएंगे। जैसे सेव है, सेव एज का है, प्रिंट का है, शेयर है, एक्सपोर्ट, पब्लिश वगैरह वगैरह ऑप्शन आप लोगों के पास आ जाएंगे। तो मुझे सबसे पहले सेव करना है तो मैं फाइल पर जाऊंगा और यहां पर सेव का बटन क्लिक कर दूंगा। सेव और सेव एज में क्या डिफरेंस होता है? सेव का मतलब होता है अगर आप लोगों की फाइल किसी भी लोकेशन के ऊपर सेव है किसी भी नाम से तो वो सेव कर देगा उसी लोकेशन पे। अगर आप लोगों को लोकेशन चेंज करना है, जैसे लोकेशन मैं बता देता हूं, जैसे मैंने सेव किया तो सेव के ऊपर आप लोगों के पास जो ऑप्शन है वो आप लोगों के पास जो है वो नजर आ जाएंगे। जैसे कि दिस पीसी आप लोगों के पास आ गया, तो यहाँ पर देखिए ये वन ड्राइव का ऑप्शन भी आप लोगों के पास सेलेक्ट है। ये मेरी मेल आईडी है one Tarun at the rate Outlook dot com. यहाँ पर भी आप लोग सेव कर सकते हैं किस लोकेशन पर। जैस, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर दिस पीसी जो है वो सेलेक्ट किया तो जो फोल्डर्स हैं वो आप लोगों के सामने है। ओल्डर फोल्डर्स जो हैं, जैसे कि आप लोगों के पास है डेस्कटॉप, डाउनलोड्स वगैरह वगैरह, जो ये ऑप्शन आप लोगों के पास ओल्डर ऑप्शंस बने हुए हैं। यहाँ पर ब्राउज का ऑप्शन है, जैसे ही मैं ब्राउज पर क्लिक करता हूं तो ये लोकेशन जो है डिफॉल्ट में आ जाता है आप लोगों के पास डॉक्यूमेंट्स का, कि आप लोगों के जो पीसी का डॉक्यूमेंट्स है वहां पर वर्कबुक जो है आप लोग सेव कर सकते हैं। फाइल का नाम दीजिए और सेव एज टाइप जो है excel वर्कबुक। जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा ही था, वर्कबुक के अंदर शीट होती है तो वर्कबुक से ही जो है वो साइन होंगे। अब ये डिफरेंट प्रकार के एक्सटेंशंस जो हैं आप लोगों के पास विजिबल हैं, जैसे कि पीडीएफ है, एक्सपीएस डॉक्यूमेंट में आप लोग सेव कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एक्सटेंशंस जो हैं आप लोगों के पास विजिबल हैं। वन बाय वन हम लोग हर चीज़ों पर चर्चा करेंगे। जैसा कि मैंने कहा था बारीकी से आप लोगों को चीज़ें सिखाऊंगा, तो अगर आप लोगों को सीखना है तो बने रहिए इस चैनल के साथ। ऑथर कौन है जो फाइल को सेव कर रहा है, टैग्स क्या हैं वो आप लोग डाल सकते हैं, टाइटल क्या है इस फाइल का, सेव एज थंबनेल आप लोग करना चाहते हैं नहीं करना चाहते वगैरह वगैरह। तो फिर से हम लोग चलते हैं अपने, जैसे कि ये तो था सेव का, ब्राउज कीजिए और वहां पर नाम दीजिए। जैसे कि फिर से मैं बता देता हूं, ब्राउज पर क्लिक कीजिए, डॉक्यूमेंट्स जो है उसका नाम लिखिए बुक वन, जैसे कि मैंने ये लिख दिया फर्स्ट वर्कबुक, जैसे मैंने लिखा फर्स्ट वर्क फर्स्ट वर्कबुक मैंने लिखा और मैंने इसे सेव कर दिया। तो किस लोकेशन पे सेव होगी ये? डॉक्यूमेंट्स के अंदर, हमारा जो डॉक्यूमेंट है उसके अंदर ये सेव हो जाएगी। जैसे कि हम लोग चेक कर लेते हैं और यहाँ पर इसका नाम भी आ जाएगा आप लोगों के पास। देखिए फर्स्ट वर्कबुक सेव्ड, यहाँ पर इसका जो ड्रॉप डाउन है वो सेव्ड दिखा रहा है, मतलब ये सेव हो चुकी है। तो अगर हम लोग देखना चाहें हमारे डॉक्यूमेंट्स को ओपन करके, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि सेव्ड के वह फर्स्ट वर्कबुक के नाम से आप लोगों की ओपन हो जाएगी, सॉरी सेव हो जाएगी। तो ये था हमारा सेव करना। उसके बाद में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि ये जो है हमारे पास डिफरेंट टाइप के ऑप्शन जो है ऊपर नजर आ रहे हैं। फाइल है, होम है, इंसर्ट है, पेज लेआउट है, फॉर्मूलाज है, डाटा है, रिव्यूज है, व्यू है, हेल्प है। अदर ऑप्शंस भी यहाँ पर आएंगे, लेकिन वो हम लोग लेटर वीडियोस में क्लियर करेंगे। यहाँ पर होम टैब है, इसको हम लोग बोलते हैं Tabs, क्योंकि Tabs क्यों बोलेंगे, रीजन क्या है, Tabs के अंदर जो है अदर चीजें जो है वो शामिल की जाती हैं। बहुत सारे लोग मेन्यूज भी बोलते हैं। मेन्यू का मतलब होता है एक ड्रॉप करना, जैसे कि मैंने इसको ड्रॉप किया तो ये मेन्यू है, ठीक है, इसको हम लोग मेन्यू बोलेंगे, लेकिन इनको हम लोग Tabs बोलेंगे, क्योंकि जब मैं इस पर Tabs पर क्लिक करूंगा तो ये जो है वो हाईलाइटेड हो जाएगा और इसके अंदर डिफरेंट टाइप के ऑप्शंस जो है आप लोगों को नजर आएंगे। तो इसको हम बोलते हैं Tabs. और Tabs में आप लोग देखिए ग्रुप जो है वो डिवाइडेड है। ग्रुप कैसे डिवाइडेड है, जैसे कि फर्स्ट जो ग्रुप है वो है क्लिपबोर्ड, यहाँ पर लिखा हुआ है क्लिपबोर्ड, यहाँ पर लिखा हुआ है फॉन्ट, यहाँ पर अलाइनमेंट, यहाँ पर लिखा हुआ है नंबर। तो ये ग्रुप है और इन ग्रुप्स के अंदर ये सारे के सारे ऑप्शंस हैं। जैसे कि क्लिपबोर्ड में आप लोग क्या कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, फॉर्मेट जो पेंटर है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं। फॉन्ट के अंदर आप लोगों के पास बोल्ड है, इटैलिक है, अंडरलाइन है, टेबल का बॉर्डर है, आप लोगों को बैकग्राउंड कलर है, फोरग्राउंड कलर है, आप लोगों की फॉन्ट का वेट है, यहाँ पर फॉन्ट आप लोग कौन सा फॉन्ट फेस कौन सा सेलेक्ट करना चाहते हैं वगैरह वगैरह आप लोगों के पास। इसको हम लोग बोलते हैं ग्रुप्स, और ग्रुप्स के अंदर ये है ऑप्शंस, ये है फॉन्ट ग्रुप और इसके अंदर है ऑप्शन। तो होम टैब, होम टैब में क्लिपबोर्ड ग्रुप है और उसके अंदर ये सारे के सारे ऑप्शंस हैं। I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि गेटिंग स्टार्टेड का मतलब Technology Keeda आप लोगों को क्या दे रहा है। उसमें आप लोगों को ने सीखा है आज लोग कि सबसे पहले हम लोग Excel को ओपन कैसे करें, वर्कशीट वर्कबुक कैसे बनाएं। वर्कबुक के अंदर शीट जो है वो डिफॉल्ट में पहली आती है, जैसे कि ये है। जैसे ही आप लोग ब्लैंक डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करते हैं तो ये ऑप्शन आप लोगों के पास आते हैं। उसमें सबसे पहला आप लोगों के पास है कि वर्कबुक को हम लोगों को सेव करना है। अब इसका जो शॉर्टकट है वो कंट्रोल एस आप लोग प्रेस करेंगे तो सेव हो जाएगी। देखिए फिर से कंट्रोल एस, अपने कीबोर्ड का कंट्रोल एस प्रेस कीजिए और ये सेव हो जाएगी। अब फिर से हम लोग फाइल में चलते हैं, यहाँ पर देखिए सेव, लेकिन यहाँ पर आप लोगों के पास जो है वो शॉर्टकट्स जो है वो नहीं दिखा रहा है। लेकिन अगर आप लोग पहले वाले वर्जन्स में जाएंगे तो यहाँ पर शॉर्टकट्स जो है आप लोगों के पास नजर आएंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा कि आप लोग कैसे सीखें शॉर्टकट्स को भी, कैसे अलग-अलग चीज़ें डिफाइन करें। तो ये देखिए आप लोगों के पास होम टैब है, सीखा क्या है, होम टैब है, फाइल टैब है, इंसर्ट टैब है, ये सारे टैब्स हैं। इसमें आप लोगों के पास ग्रुप्स हैं जैसे clipboard, font, alignment, number, styles, cells, editing, analysis, ये सारे के सारे आप लोगों के पास ग्रुप्स हैं और इनके अंदर जो हैं वो ऑप्शंस हैं। तो आप लोगों ने सीखा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं हमारे, ये तो हो गए हमारे पास टैब्स, ये हो गए हमारे पास ग्रुप्स, ये हमारे पास ऑप्शंस। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट बार पर। इस बार को जो टैब्स के अंदर ओपन होता है इसको, जैसे कि कट कॉपी, जिसमें ये ग्रुप्स हैं सारे के सारे, इसको हम लोग बोलते हैं Ribbon. क्या बोलते हैं? Ribbon. यानी कि होम टैब के अंदर जो Ribbon है उसमें कौन-कौन से ग्रुप हैं आप लोग कह सकते हैं। फिर से बताता हूं, होम के अंदर होम एक टैब है, टॉप टैब के अंदर एक Ribbon ओपन होता है, Ribbon के अंदर आप लोगों के पास ग्रुप्स होते हैं और ग्रुप्स के अंदर आप लोगों के पास ऑप्शंस होते हैं। तो ये बात समझ में आ गई होगी आई थिंक। वैसे ही इंसर्ट एक टैब है, उसके अंदर एक ग्रुप है, सॉरी एक Ribbon है, और Ribbon के अंदर ग्रुप्स हैं, टेबल्स हैं, इलस्ट्रेशंस हैं, एडिन्स हैं, चार्ट्स हैं, टूल्स हैं, वगैरह वगैरह, ठीक है, फिल्टर्स, टैक्स, सिंबल्स एटसेट्रा। तो ये सारे के सारे रिबन्स में आते हैं। ये पूरा का पूरा एक Ribbon है और Ribbon के अंदर ये ग्रुप्स हैं, ठीक है। तो Ribbon की भी बात हो गई, ग्रुप्स की भी बात हो गई, ऑप्शंस की भी बात हो गई। अब हम लोग चलते हैं, ये है नेम बॉक्स। यहां पर जैसे ही आप लोग लेकर जाएंगे अपने कर्सर को, वहां पर आप लोगों को एक टूल टिप दिखाई देगी। टूल टिप क्या होती है? टूल टिप होती है जब भी आप लोग कर्सर लेकर जाते हैं किसी भी बॉक्स के ऊपर तो एक आ, जो मेन्यू है, कॉन्टेक्स्ट मेन्यू जो है वो आप लोगों का ओपन होता है और उस पर विजिबल होता है उस चीज का नाम। तो इसे लोग बोलते हैं टूल टिप। जैसे ही माउस को हम लोग ऑब्जेक्ट के ऊपर लेकर जाते हैं तो एक कॉन्टेक्स्ट मेन्यू ओपन होता है, उस पर उसका टाइटल जो है डिस्प्ले होता है। इस A1 को हम लोग यहाँ पर देखिए, ये जो है A1 यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये जो बॉक्स है इसको हम लोग बोलते हैं टूल टिप। थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, जूम भी हम लोग कैसे करते हैं वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। ये देखिए, जैसे ही मैं कर्सर लेकर जाता हूं तो ये नेम बॉक्स आप लोगों के पास ओपन हो जाता है। ये है फॉर्मूला बार। फॉर्मूला बार का इस्तेमाल कैसे करना है ये नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बताएंगे। आज के लिए इतना ही। Tabs हम लोगों ने सीखा, रिबन्स क्या होते हैं वो सीखा, ग्रुप्स क्या होते हैं वो सीखा, आप लोगों के ऑप्शंस क्या होते हैं वो सीखा, नेम बॉक्स क्या होता है वो सीखा, और ये फॉर्मूला बार जो है इसको हम लोग फॉर्मूला बार बोलते हैं, जिसको यहां से आप लोग एक्सपेंड भी कर सकते हैं। ये देखिए मल्टीपल लाइन के लिए हो जाएगा, अभी ये सिंगल लाइन के लिए विजिबल हो रहा था, अभी ये मल्टीपल लाइन के लिए विजिबल हो जाएगा। तो ये होता है फॉर्मूला बार। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।